तो इसके उपर इतना बड़ा स्टेन है और साड़ी के उपर यह सारे स्पार्कल बने हैं तो हमारे पास लिमिटेड ऑप्शन है केमिकल यूज करनेंगे बहुत हार्ड केमिकल यूज नहीं कर सकते हैं तो सबसे सेफ हम स्टेन रिमोर यूज करेंगे इसके उपर जिससे की दाग नहीं गया तो चलेगा बड़ डैमेज नहीं होना चाहिए लिए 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 होने के बाद में नहीं दिखता है इस तरह से देखूंगा तो दिखेंगा और यह स्टेन आफ यूज कर रहा हूं है यह सबसे सेफ है तो अब चलो इसको पलट देते हैं इस साइड से भी तुड़ा सा स्क्रब कर लेते हैं और यह पल्लो पर ही है ना इसलिए मुझे इसको वाइट करना पड़ा है अगर यह पल्लो पर नहीं होता तो मैं ज्यादा टेंशन नहीं लेता इसको थोड़ा सा हांतों से स्क्रब करकर देखते हैं पानी में तो यह देख लीजिए अच्छे से स्टेन क्लीन हो गया है यहां से बिल्कुल भी नहीं दिख रहा है और ज्यादा कुछ करने जाएंगे ना तो यह वर्क खड़ाब हो सकता है तो बस दोस्तों यह पुड़े यही तक थी जैंद् द्धन्यवाद दोस्तों इंपोर्टन लॉन्डरी के जो प्रोडक्ट होते हैं जो मैं आनलाइन मंगवाता हूं या मेरे नॉलेज में है कि यह सब के लिए यूसफूल होंगे तो उसकी आनलाइन पाइलिंग हमेशा में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देता हूं तो जाके आप बाई कर सकते हैं चेक कर सकते हैं और बाई कर सकते हैं जय हिंत बंदे मातर जय स्त्री राम धन्यवाद दोस्तों